नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो वीडियो है अनम शेख का और इसका टाइटल अब अंग्रेज करेगा हिंदुस्तान की गुलामी, ब्रिटिश ने मांगी इंडिया से हेल्प, बचाओ हमें भारत सरकार। ऐसा क्या मांग लिया भाई, चलिए देखते हैं।
हूँ। ब्रिटिश की गवर्नमेंट ने कॉमनवेल्थ गेम करवाने के लिए इंडिया से अपील किया, मदद मांगी है और आज अगर हम देखें तो ब्रिटिश के हालात बुरे होते जा रहे हैं, जहां इंडिया के हालात अच्छे होते जा रहे हैं। क्या लगता है अंग्रेज़ों ने हमसे, हम पे हुकूमत की, आ इंडिया ने अपना आज़ादी होने आज़ाद होने का सबूत दे दिया है?
जी बिल्कुल ऐसे ही है। आप देखें ना कि उनकी इंडियन कम्युनिटी और Indian business businessman, Indian government ने स्पेशली यूरोप में और यूके में ख़ासकर अपनी तजारत को बहुत ज़्यादा फ़रोग़ दिया। बहुत सारे बिज़नेस होटल्स और दूसरी मार्केट्स वगैरह प्लाजे आपको ऐसे मिलेंगे कि जो इंडियन के हैं, जो यानी कि जो ब्रिटिश में एक गवर्नमेंट के जो बैकबोन है वो इंडियन है या इंडियन लोग हैं, इंडियन पीपल हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये इसी की बदौलत है क्योंकि काफ़ी वहाँ काफ़ी सारा उनका होल्ड इंडियन का, इस वजह से डेफिनेटली ब्रिटिश ने इंडियन से इंडियन गवर्नमेंट से अपील की है इस बार।
अगर हम देखें ना तो यूके के पीएम कौन है?
ऋषि सुनक, वो भी बेसिकली इंडियन है ना। तो हम देखें ना कि मतलब जिन्होंने आज से सौ साल पहले हम पर हुकूमत की और अब कितनी फ़ख्र की बात होगी इंडियन के लिए कि वो इंडिया से जाके मतलब वहाँ उन पे ऊपर रूल कर रहे हैं।
सही बात है। अगर हम देखें ना तो अंग्रेज़ों ने जिस तरह से हमें मतलब ग़ुलाम बना के रखा था, इवन के कहा जाता था कि इंडियन और डॉग नॉट अलाउड, ये अंग्रेज़ कहते थे।
हाँ बिल्कुल ऐसे ही है,
आज जब ऋषि सुनक यूके के पीएम बने तो एंट्रेस करते हुए उन्होंने अपने आप को और डॉग दोनों को रखा और अंग्रेज़ों को बताया कि दोनों अलाउ हो गए हैं। तो कितना बड़ा सबूत है इंडिया के लिए कि भाई आज दुनिया के अंदर वो अपना नाम और मुकाम बनाता जा रहा है।
बिल्कुल ऐसे ही है।
लेकिन दूसरी जानिब पाकिस्तान, आज तक मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान की पाकिस्तान किसी को पाकिस्तान की ज़रूरत पड़ी होगी कि पाकिस्तान हमें कुछ दे दो, हमें कुछ दे दो, नाइनटीन सिक्सटीज़ को छोड़ के।
नहीं मुझे नहीं लगता ऐसा है, लेकिन अगर किसी को ज़रूरत पड़ी है तो वो डू मोर का मुतालबा करते हैं और कुछ भी नहीं है इसके अलावा पाकिस्तान से।
क्या लगता है कि जिस तरह से इंडिया अपना एक मुकाम बना रहा है, एक राज कर रहा है दूसरे ममालिक के ऊपर, अंग्रेज़ों के ऊपर स्पेशली, और कह रहे हैं कि अब जो आ, वो है ना एक आने वाला फ्यूचर है वो मिडल ईस्ट का है, इंडिया का है, वो यूरोप का नहीं है। तो क्या लगता है कि हमें भी बनानी चाहिए फिर ऐसे ममालिक से, क्योंकि हमारी मुस्लिम से भी नहीं बन रही और इंडिया से तो बिल्कुल नहीं बनती,
बिल्कुल देखें ना कि इंडियन में इंडिया ने जो अपना नाम बनाया है इस वजह से बनाया कि एक तो उनकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, मार्केटिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है इंडिया की, ऐसे ही है।
चाइना से भी ऊपर चला गया,
और अगर हम देखें उसके बरक्स पाकिस्तान को देखें, पाकिस्तान की भी इतनी कम नहीं है, यूरोप के ऑलमोस्ट सभी मुल्क ममालिक से ज़्यादा है, सभी कंट्री दुनिया की पांचवी बड़ी हम मतलब आबादी के लिहाज से हमारा मुल्क है, तो हमारे पास भी पोटेंशियल होना चाहिए इस हवाले से कि हम चीज़ों को कैच करें, बिजनेसमैन को कैच करें और यूरोपीय ममालिक को अट्रैक्ट करें अपनी तरफ।
पांचवी बड़ी पोजीशन है, पांचवी बड़ी पॉपुलेशन। क्या हो, हो सकता है ऐसा?
हो सकता है, लेकिन उसके लिए एक चीज़ रिक्वायर्ड है कि पहले मुल्क में स्टेबिलिटी होगी और वो ऐसे ही आएगी जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी, उसके बाद इकानमी स्टेबल हो, अदरवाइज़ फ़िलहाल दूर दूर तक कोई चांस नज़र नहीं आ रहे।
सही बात है। अभी अभी दुनिया के अंदर ना एक चीज़ बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है कि जब से मोदी आया है, मोदी ने ब्रिटिश को दुनिया के एक एक मुल्क के पीएम और प्राइम मिनिस्टर को अपने हाथों में रखा है। और दूसरी तरफ अगर हम देखें तो इंडियंस का राज जो है दुनिया में बना दिया, मतलब कि जितने सीईओज हैं वो इंडियंस हैं और जितने भी लोगों को अप्रोच किया जाता है वो इंडियन ब्रेन को किया जाता है कि इंडियंस ब्रेन हमारे पास है। तो क्या मोदी सच में ऐसा लीडर है कि भाई उसकी इतनी तारीफ़ कर है दुनिया?
अगर हम न्यूट्रल होकर देखें ना तो मैं समझता हूँ कि मोदी बहुत अच्छा लीडर है। उसने अपनी कौम को और अपनी इकानमी को, अपने मुल्क को स्टेबल करने में बहुत ज़्यादा किरदार अदा किया है और दुनिया में उसका नाम भी है। देखें ना कि जी ट्वेंटी जैसे बहुत बड़े समिट के इजलास इंडिया में हो रहे हैं, इसके अलावा दूसरे बहुत सारे ब्रिक्स वगैरह है उनके इजलास इंडिया में हो रहे हैं। तो ये इंडिया की बहुत बड़ी डिप्लोमेसी कामयाबी है।
2024 के अंदर सी ओ पी थर्टी थ्री जो कि इंडिया करवाएगा, जो कि मिडल ईस्ट करवाया करता था दुबई।
बिल्कुल ऐसे ही है,
देखो अपॉर्चुनिटी कितनी ज़्यादा मिलती जा रही है। क्या लगता है कि जो इंडिया के अंदर मोदी है, हम उसको बुरा भला कहते हैं, हम उसे शिद्दत पसंद कहते हैं, क्या ऐसी एक्टिविटी से उसको कोई फ़र्क पड़ता है? और जिस तरह से बीइंग पाकिस्तानी हम उसकी तारीफ़ करते हैं, इंडियन के लिए कितना बड़ा प्राउड है।
बिल्कुल ऐसे ही। देखें हम उसको तारीफ उसको मतलब बुरा इस वजह से कहते हैं कि वो एक हिंदुइज़्म है, हिंदू आइडियोलॉजी को प्रमोट करना चाहता है। तो मैं समझता इसमें कोई बुराई नहीं है। अगर हमारे पाकिस्तान में भी कोई इस्लामिक बंदा आता है तो इस्लामिक निज़ाम को प्रमोट करना चाहिए चाहता है तो हमसे हम इसका साथ देते हैं, लोग साथ देते हैं, क्योंकि हम एक इस्लामिक मुल्क हैं और
सही बात है। अगर देखा जाए ना, कोई भी मज़हब होगा ना, वो अपने मज़हब को प्रमोट करेगा।
तो डेफिनेटली इसमें तो ऐसा कोई भी इशू नहीं है। और मैं नहीं समझता कि हाँ अगर उसका करेक्टर मतलब गंदा है, वो करप्शन करता है, अपोजिशन के साथ नारवा सलूक करता है, तो फिर हम कह सकते हैं कि मोदी का बुरा इंसान है। लेकिन अगर इनमें उसमें ऐसी चीज़ें नहीं पाई जाती तो फिर बहुत अच्छा इंसान है।
सही बात है। वैसे होप फॉर द बेस्ट. बहुत अच्छा लगा दोबारा से आपसे बात करके। Thank you so much.
हमें जो सही मायनों में आज़ादी मिली थी वो अंग्रेज़ से मिली थी और बेसिकली हम बर्रे सग़ीर से इसलिए अलहदा होना चाहते थे कि हम एक इस्लाम के तहत अपना पाकिस्तान बना सकें। बेसिकली हमारा जो मेन मकसद था वो यही था कि हम इस्लाम के मुताबिक
कोई पाकिस्तानी ये साबित कर दे कि आपको आज़ादी मिली, कोई पाकिस्तानी ये साबित कर दो कि आपको आज़ादी मिली, क्योंकि जैसे ही आप ये कहते हो आज़ादी मिली तो सवाल उठ खड़े होते हैं। तब पाकिस्तान कहां था? क्या पाकिस्तान नाम का कोई मुल्क था? क्या वो गुलाम था? अगर गुलाम था तो वो किसका गुलाम था? क्या प्रूफ है इसका? क्या डॉक्यूमेंट है? भारत का तो प्रूफ है, आप बता दो। पाकिस्तान पैदा हुआ है, पाकिस्तान बना है, क्रिएट किया गया है, आजाद नहीं हुआ है।
हम इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। बेसिकली हमने जो है ना उनसे आज़ादी हासिल नहीं की। हम लोग अभी भी जो है ना उसी तरह ही ग़ुलाम हैं जिस तरह पहले थे, क्योंकि आज़ादी का सही मायने में हम लोगों ने 50 परसेंट सिर्फ आज़ादी हासिल की है और 50 परसेंट हमें अभी तक वैसे के वैसे ही हैं। हम लोग जो है अभी तक भी जो है ना वो देख लें आईएमएफ के ही ग़ुलाम हैं, उनके ही कहने पे हम लोग डॉलर्स ऊपर जाता है, उन्हीं के कहने पे जो है ना हमारी मईशत जो है ना वो चलती है। उनके बगैर हम लोग जो है ना वो रहते नहीं हैं कि जी हम लोग आए दिनों जो है ना वो कहते हैं कि जी हमें आईएमएफ से जो है ना वो कर्ज़ा चाहिए और वो इस शराइत पे देते हैं कि हमें जो है ना यहाँ पे महंगाई करनी पड़ती है। और अगर जी मैं
क्या लगता है कि जैसे हमारे हालात है क्या same as it is India के भी हालात हैं, उन्होंने भी इंडिपेंडेंस बस नाम की मिली है या सही मानों में मिली है?
उन्हें भी इंडिपेंडेंस जो है वो सिर्फ नाम की मिली है। यस मैम।
ऐसा कैसे हो सकता है? आज तो इंडिया रूल कर रहा है दुनिया के एक एक मुल्क के ऊपर।
इंडिया जो है वो बेसिकली हमसे ज़्यादा तरक्की कर गया है, लेकिन अभी भी देखें तो वहाँ पे गुर्बत हमसे ज़्यादा है, हमसे कई गुना जो है वो गुर्बत ज़्यादा।
पॉपुलेशन भी तो ज़्यादा है ना, रेशो निकाली जाए तो हमसे बहुत कम है उनकी गुर्बत, क्यों रेशो उनकी ज़्यादा है, पॉपुलेशन उनकी ज़्यादा है?
उनकी पब्लिक ज़्यादा, लेकिन उतनी बेरोज़गारी वहाँ पे ज़्यादा है, वहाँ पे जो है महंगाई उतनी ज़्यादा, लेकिन वहाँ पे महंगाई कम है लेकिन पाकिस्तान से कम है, लेकिन अभी भी गुर्बत सबसे ज़्यादा वहाँ पे।
महंगाई ज़्यादा है इंडिया में।
अभी बहुत सारे जो है ना वहाँ पे अकली।
बेटा पढ़ाई करो, बेटा पढ़ाई करो। सिर्फ पाकिस्तान में अगर तुम्हें ये अपना धंधा पानी करना है तो चल जाएगा धंधा पानी, लेकिन जरा आप पढ़े लिखे लोगों के बीच बैठोगे, मुंह खोलोगे जैसे ही ना कि भारत में गुर्बत ज्यादा है, बस उसी समय समझ जाएंगे अरे यार क्या बेवकूफ आदमी आ गया यार, नॉलेज धेले भर के नहीं है इसे। जाकर चेक करो, अभी वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आई है, एक करोड़ लोग आपके साथ, दस मिलियन लोग जो हैं वो फिर से गरीबी में चले गए हैं। ये रिपोर्ट आई है, समझे सर? और ये मैं नहीं कह रहा, ये आपके यहाँ के एक्सपर्ट हैं कमर चीमा, वो कह रहे हैं, सुनिए।
वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट ये आई है कि 10 मिलियन पाकिस्तानी जो है वो गुर्बत में जा रहे हैं, मतलब they are slipping into poverty. हमारी इन्फ्लेशन रेट तो 26 परसेंट है, इससे भी ज़्यादा है, और पाकिस्तान का ग्रोथ रेट 1.8 परसेंट है। भारत की 8.4 परसेंट है, 8 परसेंट है, लेकिन हमारी 1.8 परसेंट है। सो हमारा जो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है वो 1.8 परसेंट है, पावर्टी जो रेट है चालीस फीसद है। 98 मिलियन पाकिस्तानी जो हैं वो already they are into the line of the poverty. 98, आधा पाकिस्तान तो इसमें है।
तो जाकर रिपोर्ट्स पढ़ो कि गरीबी कहाँ है। रिपोर्ट ये है कि एक्सट्रीम पॉवर्टी हमने एक परसेंट से भी कम कर दी है सर। जाकर पढ़ो आप, यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट है। और अभी चाइना में एक संस्था की रिपोर्ट आई है उसमें कि पूरी दुनिया में सिर्फ दो देश ऐसे हैं जिन्होंने गरीबी मिटाने पर काम की है और उसमें कामयाब हो रहे हैं। पहले नंबर पर है चाइना और दूसरे नंबर पर है भारत। चाइना भी तारीफ कर रहा है इस चीज की, जो आपका दोस्त है, हिमालय से भी ऊंची और इंडियन ओशन से भी गहरी।
पढ़ना बहुत जरूरी है गुरु, पढ़ोगे नहीं तो ऐसे ही जाहिल साबित होगे, ऐसी बातें करोगे बिना किसी फैक्ट के, और ऐसे ही लोग तुम पर हंसेंगे। गुर्बत भारत में ज्यादा है, गुर्बत तुम्हारे यहां चालीस परसेंट, फोर्टी परसेंट पोवर्टी है आपके यहां, पता है आपको? जाकर अपने यहां की रिपोर्ट्स पढ़ लो यार, फोर्टी परसेंट इंटरनेशनल रिपोर्ट्स पढ़ो, फोर्टी परसेंट, और हमारे यहां पांच से छह परसेंट, समझे? अभी जॉब्स की बेरोजगारी की बात कर रहे हो, हमारे यहां एप्पल अभी आया ना, डेढ़ लाख डायरेक्ट जॉब्स मिली हैं एप्पल से, जो आईफोन बनाती है कंपनी, 1.5 लैक्स डायरेक्ट जॉब्स, और इनडायरेक्ट में इससे आंकड़ा ये कहीं ज्यादा होगा, ये छह सात लाख का होगा। आपको अंदाजा लग रहा है आप इकोनॉमी में किस नंबर पर आते हो, हम इकोनॉमी में किस नंबर पर आते हैं? आपको पता है गुर्बत किसे कहते हैं? हम दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी है और बहुत जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी होने जा रहे हैं, और आप कहते हो गुर्बत हमारे यहां ज्यादा है। आप जाकर पर कैपिटा इनकम देखो, हमारे यहां पर कैपिटा इनकम ढाई हजार के करीब करीब है, आपके यहां पंद्रह पंद्रह सौ सोलह सौ डॉलर की है। आप ये फर्क देख रहे हो? मैं ये नहीं कहता कि सबसे बढ़िया हमारा है, चाइना हमसे कहीं आगे है, अठारह उन्नीस हजार डॉलर पे है वो, बहुत आगे है वो, उसकी इकॉनमी भी बड़ी है भाई, लेकिन हम सुधार कर रहे हैं लगातार, आपके यहां तो सुधार ही नहीं हो रहा। हमारे यहां डॉलर है बयासी रुपए का, आपके यहां डॉलर है तीन सौ रुपए का, और आप कहते हो कि गुर्बत हमारे यहां ज्यादा है। अबे क्यों अपना ही मजाक बनवाते हो तुम लोग यार पाकिस्तानियों? नहीं पता तो मुंह मत खोलो ना, बंद रखो मुंह।
अकलियत को तो हाफिज़ नहीं है, मुसलमान को वहाँ पे तो हाफिज़ नहीं है, सिख बरादरी जो है उनको तो हाफिज़ नहीं है, सिर्फ वहाँ पे हिंदू बरादरी जो है वो बैठी हुई है और कुछ भी नहीं है। वो जो बड़े जिस तरह पाकिस्तान में खा रहे हैं उसी तरह वहाँ पे खा रहे हैं।
लेकिन अगर देखा जाए किसी अकलियतों को तहफ़्फ़ुज़ नहीं है तो इंडिया में रोज़ ब रोज़ जो है वो उनकी पॉपुलेशन ज़्यादा कैसी हुई है? यहाँ से भी तो माइनॉरिटीज़ मूव कर गए थे ना, सैंतालीस के बाद हिंदू चले गए थे, क्या वहाँ से मुसलमान नहीं आ सकते थे या किसी और मुल्क में नहीं जा सकते थे, वो क्यों नहीं गए फिर?
मैम जा सकते थे, बहुत सारे जा सकते थे, लेकिन बहुत सारे लोगों का अपना कंसर्न था कि जो लोग वहाँ पे आबाओ अजदाद जिनके वहाँ पे थे, जिनको नहीं सही सही मायनों में जो है ना वो आज़ादी नहीं चाहिए थी, वो वहीं पे रह गए। और कुछ लोग जो यहाँ पे आए और अभी भी जो है वो हम लोग पाकिस्तान जो है ना फिफ्टी परसेंट अभी भी मकरूज़ है आपका सारे का सारा, I am F का मकरूज़ है। अभी कितने ज़्यादा जो है ना वो ब्रांड्स वगैरह पाकिस्तान में नहीं आते, इंडिया में है। आपका गूगल वगैरह जो है ना, यूट्यूब्स वगैरह जितने मोस्टली जो हैं वो उधर चल रहे हैं, यहाँ पे नहीं चल रहे। आपका वहाँ पे जाके ही क्यों बनाए जाते हैं, यहाँ पे नहीं बनाए जाते? लेकिन उन्होंने अपनी जो है इकोनॉमी स्ट्रॉन्ग की है, लेकिन पाकिस्तान वालों ने वैसे के वैसे हालात है।
सही बात है। क्या लगता है जिस तरह से आज
अबे अकल के अंधे, एक तरफ तो कह रहा है कि इकोनॉमी स्ट्रांग किया, दूसरी तरफ कह रहा है कि गुर्बत ज्यादा है। अबे दोनों चीजें एक साथ नहीं हो सकती। अगर इकोनॉमी स्ट्रांग हो रही होगी तो गुर्बत कम होती जाएगी।
लेकिन तू तो पाकिस्तानी स्कूल का कॉलेज का पढ़ा हुआ होगा, वहां की पढ़ाई में और पूरी दुनिया की पढ़ाई में जमीन आसमान का फर्क है।
ब्रिटिश ने पैसे मांग लिए इंडिया से, यूके के ऊपर ब्रिटिश के यूके के ऊपर इंडियन ओरिजिन के जो गवर्नमेंट है वो रूल कर रही है। बड़े बड़े ममालिक, छोटे छोटे ममालिक इस टाइम मकरूज़ है इंडिया के कि भाई हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट करो, हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट करो। क्या लगता है इस चीज़ से क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है इंडिया के ऊपर और क्या हमें ज़रूरत है बीइंग अ पाकिस्तानी इंडिया की ट्रेड और इंडिया की इन्वेस्टमेंट की?
नो मिस, हमें पाकिस्तानी होने के नाते इंडिया से जो है ना वो भीख मांगने की ज़रूरत नहीं है या इंडिया को ये कहने की ज़रूरत नहीं है कि हमारे मुल्क में आके इन्वेस्टमेंट करें। इतना हमें ख़ुद को स्ट्रॉन्ग करना चाहिए कि हम लोग ख़ुद इस काबिल हो सकें कि हम लोग ख़ुद अपनी इन्वेस्टमेंट करें, ना कि जो है ना बाहर हम लोग यहाँ पे स्टडी करते हैं, स्टडी करके हम लोग बाहर की कंट्रीज से पैसा ला के पाकिस्तान में लाएँ, यहाँ पे बाहर के लोगों को ला के इन्वेस्टमेंट करें। ये नहीं है कि हम लोग जो है ना वो दूसरे ममालिक को कहेंगे जी हमें जो है ना वो भिखारियों की तरह भीख दे दें, हमें जो है ना वो कर्ज़े दे दें, हम लोग कर्ज़े उतारते रहें और मकरूज़ दर मकरूज़ जो है ना वो हमारी आवाम होती जा रही है।
लेकिन इसहाक डार साहब ने अभी रिसेंट पे एक स्टेटमेंट दिया, उन्होंने कहा है कि भाई हमें इंडिया की ज़रूरत है, अब इंडिया के साथ प्याज, टमाटर और इन दीगर एशिया के ऊपर हम ट्रेड करना चाहते हैं। उन्होंने तो ये कह दिया,
मैम वो सियासत पॉलिटिक्स हैं, उनका जो मकसद है जो काम है वो कर सकते हैं।
लेकिन उन्होंने तो भीख मांग ली ना इंडिया से,
मिस उन्होंने उनका मकसद है वो कर सकते हैं, हम पाकिस्तानी हैं, हम लोग इस तरह नहीं सोचते।
लेकिन हम भी तो
अबे गधे, तुम फैसले करते हो क्या? तुम पाकिस्तानी हो, तुम फैसले कर पाओगे कि हाँ हम आज ये काम नहीं करेंगे, आज हम ये काम करेंगे? तुम्हारे हाथ में कुछ नहीं है। जिसके हाथ में इशाक डार के ना, वो तुम्हारा बाप है, वो तुम्हारा मालिक है। तो जिधर मालिक जाएगा ना उधर तुम्हें भी जाना है। मैं रोटी नहीं खाऊंगा, मैं रोटी नहीं खाऊंगा, मत खाबे। इशाक डार तो खा रहा है ना। हम पाकिस्तानी है तो इशाक डार नॉन पाकिस्तानी है, शहबाज शरीफ नॉन पाकिस्तानी है। अब वही तुम लोगों को कंट्रोल करता है, वही रिप्रेजेंट करता है तुम लोगों को। इतनी भी अकल नहीं है तुम लोगों को। उन्हीं का साइन चलता है, तुम्हारा साइन नहीं चलेगा। तुम्हारे बगल में ये ब्लू कलर का कुर्ता पहन के खड़ा है वो नहीं चलेगा, वो ग्रीन कलर की टी शर्ट पहन के खड़ा है उसके साइन नहीं चलते हैं। साइन चलेगा शहबाज का, इशाक डार का। तो फैसला तुम्हारे अब्बा का माना जाएगा ना, तुम्हारा नहीं माना जाएगा।
उन्हीं के नीचे है ना, हम भी तो इसी मुल्क में रह रहे हैं, आईएमएफ के हम तलवे चाट रहे हैं, हमारे ऊपर सारे सैंक्शंस लगते हैं, हर चीज़ में तो हम ही बीच में फिस रहे हैं।
मैम बिल्कुल आपकी बात सही है कि पिसते हम ही हैं, लेकिन मेन मकसद जो है वो उनको सोचना चाहिए कि हमें क्या सही है, क्या बेहतर है, क्या नहीं सही।
क्या लगता है, आखिरी सवाल है, क्या लगता है जिस तरह से इंडिया इस टाइम बहुत ज़्यादा ऊंचाइयों में जा रहा है, क्या हम उनको बीट पक, कर पाएंगे या उनको एक, किसी मुकाम पे हम पकड़ पाएंगे?
जी मिस इंशाल्लाह अगर हमारा जो नौजवान है वो इस बात को समझेगा तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह जो हम बीट भी करेंगे और उनको क्रॉस भी करेंगे।
इंशाल्लाह, होप फॉर द बेस्ट. आप थोड़ा सा आगे आना, आपका क्या करते हो?
मैं कंपनी में जॉब करता हूँ यूएस ग्रुप में।
जीन्स की
अमेरिकन, अच्छा अच्छा अच्छा, पाकिस्तानी। अच्छा, सवाल बेसिकली मेरा आपसे ये है, आपने सारी बातें सुनी है, आज ब्रिटिश को ज़रूरत पड़ी इंडिया की, भाई भीख मांग रहा है वो मुल्क जिसने अंग्रेज़ों ने हम पर इतने साल, सौ साल हुकूमत की है, हमें तोड़ा है, आज वो इंडिया के तलवे चाट रहा है। क्या लगता है कि आज सिक्का इंडिया का चलने लग गया है कि दुनिया में?
हाँ जी, ऐसे और नरेंद्र मोदी की सारी प्लानिंग है। नरेंद्र मोदी ने इधर एक बंदे ने हुकूमत की है। ये मेरा पहले बताएं आप, मेरा इंटरव्यू चढ़ेगा? चलेगा ना चला तो फिर आप इसकी आप इसकी गारंटी दें।
पक्का चलाऊंगी, पक्का
आप सिर्फ इंटरव्यू नहीं लेना, इंटरव्यू चढ़ाना भी है।
पक्का चलाऊंगी, प्रॉमिस। पक्का प्रॉमिस चलाऊंगी।
एक नरेंद्र मोदी आर्मी चीफ कितने चेंज किए पता बताओ, अगर बता दो। छः आर्मी चीफ आर्मी चीफ उसने चेंज किया। इधर एक आर्मी चीफ ने कितने वज़ीर आज़म चेंज किए हैं?
छः साल।
नहीं नहीं नहीं, शाहिद खाकान अब्बासी, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, इमरान खान, अब फिर ये शहबाज शरीफ, पाँच, ठीक है।
यहां पर मैं आपको सुधारना चाहूंगा, हमारे पीएम ने आर्मी चीफ चेंज नहीं किए हैं। ये बात सही है कि आपके यहां आपके आर्मी चीफ ने वजीर आजम यानी कि पीएम चेंज किए हैं, हमारे यहां चेंज नहीं हुआ आर्मी चीफ। हमारे यहां हर आर्मी चीफ ने अपना टेन्योर पूरा किया है और वो रिटायर हुए हैं। इसमें मोदी जी की कोई भूमिका नहीं है। जो सीनियर था वो आर्मी चीफ बना, उसने अपना टेन्योर पूरा किया, वो रिटायर हो गया, अगला आर्मी चीफ आ गया सीनियरिटी के हिसाब से। तो ये आप जरा सही बात करें, हमारे यहां पीएम ने आर्मी चीफ चेंज नहीं किए हैं। आप फिर समझिए, हमारे यहां डेमोक्रेसी बहुत मजबूत है, तो ना आर्मी हमारे यहां डेमोक्रेटिक प्रोसेस में दखल देती है, ना हमारे डेमोक्रेटिक प्रोसेस वाले लोग जो हैं वो आर्मी में दखल देते हैं। तभी आज तक हमारे यहां एक भी मार्शल लॉ नहीं लगा। तो ये आपका कहना गलत है कि मोदी ने चेंज किया, नहीं, मोदी ने बिल्कुल चेंज नहीं किया। सारे आर्मी चीफ ने अपना अपना टेन्योर पूरा किया है और वो गए हैं।
और मसला ये है कि कोई रेगुलर को बंदा हुकूमत करेगा ना, चौबीस साल हो गए मीर प्यूट रूस के बंदे को सदर रहते हुए, व्लादिमीर पुतिन, ठीक है। सऊदी अरब में क्या होता है, हमारा जमहूरियत का निज़ाम भी चल सकता है। ये तुर्की का बंदा कौन है, एक ही बंदा हुकूमत कर रहा है, ऊपर जा रहे हैं नहीं जा रहे। अब हम
क्या बात कर रहे हो सर, टर्की ऊपर जा रहा है, तेईस साल से एर्दोगन बना हुआ है और उसने एर्दोगन ने कबाड़ कर दिया टर्की का। एफएटीएफ के लिस्ट में आया, एर्दोगन के काल में आया ना एफएटीएफ की लिस्ट में टर्की। महंगाई चरम पर है, लोग परेशान हो गए हैं वहां पर महंगाई से। टर्की की जो करेंसी है वो करेंसी गिरती जा रही है, खराब होती जा रही है, खराब होती जा रही है, खराब होती जा रही है। टर्की की इकोनॉमी की बैंड बजी हुई है, बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, और आप कह रहे हो कि टर्की को आगे लेकर गया है। पढ़ो सर, बल्ला पीछे लेके जाने से खेलने से काम नहीं चलेगा, पढ़ना पड़ेगा। और अभी उसकी वजह से क्या हुआ है, जो लोकल बॉडी के इलेक्शन हुआ है उसमें भयंकर हार हुई है एर्दोगन की, क्योंकि लोग वहां के परेशान हैं महंगाई से, बेरोजगारी से, खराब इकोनॉमी से।
पढ़ो सर।
ये डॉलर देख लें आप, अफ़गानिस्तान में सेवेंटी एट का, पाकिस्तान में कितना है? तकरीबन थ्री हंड्रेड का, ठीक है। पाकिस्तान में ये कर्ज़े जो लेते हैं ना, ये सिर्फ सरकारी लोगों के लिए लेते हैं, प्राइवेट के लिए कोई कर्ज़ा नहीं लिया जाता। ये अब पी एस एल का देख लें, पैसे ले ले के पैसे ले ले के के एफ सी से और किस कोका कोला से, ये पेप्सी से, इसराइल लोगों को एक अगर पचास रुपए की आप बोतल पीते हैं ना, उनकी एक गोली आप मारते हैं फ़लस्तीनियों को। समझ रहे हैं मेरी बात?
कि जिस तरह से हम अपने आप को झांक रहे हैं, लेकिन फिर भी हमें कमियां होने के बावजूद भी सुधार नहीं आ रहा। इंडिया ने क्या इंडिपेंडेंस का मतलब समझाया है? आज अगर देखें तो वही
दुनिया की जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं ना, उनके एमडी कौन है? इंडियन है। पाकिस्तान के कौन है? हमें ये कर्ज़ा दे दो, हमें कर्ज़ा दे दो, हमें ये पैसे दे दो, और ख़ुद लेके बाहर चले जाते हैं। पाकिस्तान का कोई आर्मी चीफ, पाकिस्तान का कोई जनरल, पाकिस्तान का कोई चीफ जस्टिस, पाकिस्तान का कोई सियासतदान, जब उनकी हुकूमत होती है इधर होते हैं, जब हुकूमत नहीं होती नौकरी ख़त्म होती है, एक घंटे के अंदर फ़्लाइट पकड़ते हैं, बाहर चले जाते हैं। ये पाकिस्तान के गैर मुल्की कोचेज़ हैं, ये पाकिस्तान के इदारों के चेयरमैन नहीं हैं, ये पाकिस्तान के गैर मुल्की कोचेज़ हैं। जैसे हम क्रिकेटर के लिए रखते हैं ना, हॉकी के लिए, फुटबॉल के लिए रखते हैं, बाहर के फॉरेन कोचेज़ रख लेते हैं, ये वही लोग हैं।
क्या लगता है कि जिस तरह से हम लोग जो हैं अपने आप को सुधार नहीं रहे ना, हम अपने पड़ोसियों के साथ अच्छे ताल्लुकात बना रहे हैं, लड़ाई ईरान के साथ, अफगानिस्तान के साथ, इंडिया के साथ, पता नहीं किस किस मुल्क के साथ लड़ते जा रहे हैं, क्या बेहतरी आ पाएगी और क्या बनेगा पाकिस्तान फ्यूचर में?
ईरान के साथ 750 किलोमीटर ईरान ने गैस पाइपलाइन बिछा के बैठा है। पाकिस्तान तीन चार लाख रुपया डेली का जुर्माना दे रहा है, ठीक है। परवेज़ मुशर्रफ के दौर से शुरू है, 2008 से 16 साल हो गए, पाकिस्तान जुर्माना दे रहा है, उसको तैयार नहीं कर रहा। वो पचास रुपया पेट्रोल देना चाहते हैं, हम तीन सौ का ले रहे हैं बाहर से।
सैंक्शंस लगा देगा अमेरिका, उसने कहा है कि अगर
ये तो कहते हैं ना कि हम एक आज़ाद मुल्क हैं। अमेरिका कह रहा है आपने चाइना के साथ सी पैक पे काम नहीं करना, ईरान के साथ नहीं करना और फलां के साथ नहीं करना। भाई क्यों नहीं करना? क्या हम हम आपसे लेके खाते हैं? ये गरीब पाकिस्तानी की बात कर रहा हूँ, गरीब पाकिस्तानी नहीं ना लेते।
हम लेके खाते हैं, पाकिस्तानी तो कोई भी नहीं लेता।
बारह लाख मैम, बारह लाख दरखास्तें गई हैं I am को, हमने कर्जा नहीं चाहिए, वो तेरी मेरी गई हैं। ये कोई सरकारी बंदे की गई है? कोई एक भी नहीं गई। हमें तो कर्जा चाहिए, पाकिस्तान में लगे, इन्वेस्ट हो, जॉब्स मिलें। बांग्लादेश ने बत्तीस करोड़ जो है ना पाकिस्तान से जो है ना उनके ऑर्डर जो थे पैंटों के, वो उठा के उधर बांग्लादेश ले गया, मलेशिया ले गया। दो करोड़ बत्तीस लाख लोग औरतों को उन्होंने जॉब दी है। इन्होंने क्या किया? तीन तीन किलोमीटर लंबी लंबी आटे की लाइनें लगा दी हैं, बंदों को जलील कर दिया। नवाज शरीफ नाअहल है, उसकी तोड़ों के ऊपर, आटों के ऊपर वो तस्वीरें लग रही हैं। क्यों लग रही हैं? पाकिस्तान का हराम के पैसे उनके अपनी कमाई के लगे ना पैसे।
बांग्लादेश की आपने बात की है, बांग्लादेश की अगर हम बात करें तो बंगाली वो जिन्होंने आज़ादी दिलवाई, और आज हम देखें तो बंगाली हमसे अलग हो गए, बंगालियों को हमने बाहर निकाल दिया।
पाकिस्तान जब बना था ना, एक सौ thirty six hundred thirty six सीटें थी बांग्लादेश की, एटी सिक्स थी इनकी इधर से, बाकी पूरे पाकिस्तान से। और सेवेंटी सेवेंटी वन में जब बांग्लादेश अलग हुआ, इसकी वजह यही थी, इलेक्शन जो पाकिस्तान में एक ही इलेक्शन ठीक हुआ वो सेवेंटी वन का, का था। वो मुजीबुर रहमान मैंडेट मांग रहा था, उसको पकड़ के अंदर कर दिया। और ये बाकी चोरों को, लुटेरों को, गद्दारों को, उनके जो होते हैं आम लोगों में आप कर लें, उनके जूते चाटने वाले, उनको अपने वज़ीर आज़म लगा दिया। पाकिस्तान का पहला वज़ीर आज़म क़ायद आज़म से शुरू कर लें, उनकी एम्बुलेंस ख़राब की गई, लियाकत अली शहीद को शहीद किया गया, उसका आज तक चोर नहीं। पाकिस्तान की अदालतों का हाल ये है, चौतालीस साल बाद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को आज़ादी मिली है और तीन दो तीन साल बाद परवेज़ परवेज़ मुशर्रफ को उसको फांसी लगा रहे हैं, वो तो फौत हो गया। ये अदालतों का हाल है। बताओ ना मुझे आप, ये मेरा इंटरव्यू चढ़ाना है ऊपर।
सही बात है। क्या लगता है कि इस तरह से
बिल्कुल सही बात है। अब बताइए, भुट्टो को फांसी पे चढ़ा दिया बेचारे को, अब जाके आपकी कोर्ट कह रही है कि जी गलत हुआ, ट्रायल सही से नहीं हुआ। सोच रहे हैं आप, एक इतने बड़े लीडर को आपने चढ़ा दिया, लटका दिया, सरेआम मार दिया अपने फायदे के लिए कि पावर मेरे पास रहे, दूसरे के पास ना जाए। और आज इतने सालों बाद आपको याद आता है कि ओहो गलती हो गई, इस गलती की कोई भरपाई है, उस बंदे की जान वापस आएगी? आप लोग अंदर से कमीने हैं, आपको पावर चाहिए, पैसा चाहिए, इसलिए आप किसी भी हद तक कमीनगिरी में, किसी भी हद तक कमीनेपन में जा सकते हैं। ये मैं पाकिस्तान के सियासत की बात कर रहा हूं और ज़्यादातर पाकिस्तान के लोग भी ऐस, ऐसी ही सोच रखते हैं, बस मौके का इंतज़ार करते हैं, बस मौका मेरे पास आ जाए, बस कमीनेपन की सारी हद में पार कर दूंगा।
जैसे इंडिया इस टाइम तरक्की कर रहा है, क्या हम उन्हें बीट कर सकते हैं?
इधर ना बात तो सुनो मैम, वहाँ पे इंसाफ है, ये नहीं है कि वहाँ पे इंसाफ नहीं है। वो बस कश्मीर कश्मीर के अंदर जो है ना, जो जम्मू कश्मीर है वहाँ पे काफ़ी महंगाई कम है, ठीक है। आज़ाद कश्मीर के अंदर बहुत ज़्यादा महंगाई है। दूसरी बात, वहाँ पे उनके थोड़े से ना आज़ाद खारजा पॉलिसी है, वो चाहते हैं हम अमेरिका से भी चलेंगे, चाइना से भी चलेंगे, ज़रूरत पड़ी तो पाकिस्तान के किसी दोस्त या दुश्मन के साथ भी चलेंगे। पाकिस्तान नहीं जा सकता। उसकी वजह जो चीफ जस्टिस बैठा है, जो मौजूदा आर्मी चीफ बैठा है, जो वज़ीर आज़म बैठे हैं, इनकी जायदादें, इनके बच्चे बाहर हैं। अगर पाकिस्तान थोड़ा सा एक्शन लेगा तो इनकी जायदादें ज़ब्त होंगी। इनके इनके वो वो जायदादें हैं, इतनी नहीं, खुदा की कसम इतनी जायदादें हैं, सऊदी अरब में इतना पैसा नहीं है जो उन, वो लोग भी इनके रिपोर्ट नहीं देते कि ये इनकी जायदादें हैं।
सही बात है। आप इधर ही रहिएगा अंकल जी, ये सही कह रहे हैं, इंडिया हमसे पावरफुल है।
सही कह रहे हैं, हाँ जी।
इंडिया हमसे पावरफुल है।
ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਪਾਵਰਫੁਲ ਹੈ ਬਾਜੀ, ਹਰ ਮੁਲਕ ਹੀ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਪਾਵਰਫੁਲ ਹੈ। ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਕਦੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਇਆ? ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਸਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹੈ।
एक मेरी बात सुने,
ਸਾਡੇ ਅਸੀਂ ਕਰਜ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਲੈ ਸਕਨੇ, ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਜਾ ਕੇ ਤਰਲਾ ਕਰਨਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਅਸੀਂ ਭੁੱਖੇ ਮਰਨੇ ਪਏ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਦਿਓ। ਭੁੱਖੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਮਰਨੇ ਪਏ ਜਿਹੜੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਆਦਮੀ ਨੇ।
आप आप मेरा इंटरव्यू ले रही हैं, मैंने तो नहीं कहा ये इंडिया की तारीफ करें, ये इंडिया जाने की बातें कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि वहाँ पे अच्छी आप किस किसी पे नहीं भी नहीं कहा।
मैंने तो नहीं कहा, मैंने भी नहीं ना कहा, लेकिन फिर भी फिर भी फिर भी फिर भी हमें बुरा समझा जाता है, बुरा कहा जाता है कि यहाँ पर जो है सिर्फ और सिर्फ जो झूठ है उसको प्रमोट करना है, सच को नहीं प्रमोट।
तीन परसेंट पूरे पाकिस्तान में लोग ऐसे हैं जो सिर्फ पूरे मुल्क को अपने नीचे रखा हुआ है। नाइन्टी सेवन लोग परसेंट जो लोग हैं वो आप और मैं हैं, लेकिन हमारी एक गलती है, हम एक खामोश कौम हैं। हम आपस में इतने तबसरे करेंगे, क्रिकेट का मैच हो जाओ, दीन की बात हो जाए, कोई भी काम हो जाए, इतने तबसरे करेंगे, जहाँ बोलना होगा वहाँ बोलेंगे नहीं। हम खामोश लोग हैं। अब फ़लस्तीन को देख लो, एक करोड़ फ़ौज है पूरे मुसलमानों की, फिफ्टी सेवन मुसलमान ममालिक की एक करोड़ फ़ौज है। यहूदियों की टोटल आबादी पता कितनी है? अस्सी लाख। हमारी आबादी जो है पूरे मुसलमानों की एक अरब एक सौ पचास करोड़, उनकी आबादी सिर्फ अस्सी लाख है। तो हम फिर भी जलील हो रहे हैं क्योंकि क्योंकि हमारे अंदर दीन और ईमान की कमी है और हमारे।
<laughs> चलिए वीडियो ख़त्म करते हैं। कमी है, बहुत सारी चीज़ों की कमी है, बहुत सारी चीज़ों की कमी है। और बाकी जो फ़िलिस्तीन पर आप पाकिस्तान कहते हो ना, पाकिस्तानी हाय पाकिस्तानी, मैं आपको शब्बर ज़ैदी की ज़ुबानी सुनवाता हूँ असलियत क्या है, सुनिए।
हम तो इतने शरीफ मुल्क हैं कि अगर आप सारी दुनिया में सबसे कम मुज़ाहिरे गज़ा के ऊपर इस्लामाबाद में हुए हैं, लाहौर में तो शायद कोई मुज़ाहिरा भी नहीं हुआ। भाई हम तो इतने पक्के ग़ुलाम हैं कि हमारी ग़ुलामी में तो शक होना नहीं चाहिए लोगों को। हमारी ग़ुलामी तो बिल्कुल सॉलिड है। आप बता दें गज़ा के ऊपर सबसे कम अगर कोई मुज़ाहिरा हुआ है, सबसे कम लोग जो आए हैं कहीं पे वो पाकिस्तानी हैं। क्यों ऐसा क्यों है बताइए, सोचें आपके भी ऐसा क्यों है। हमारी तो जड़ों में, हमारे खून के अंदर तक गुलामी बैठ गई है जाकर। क्या वजह है आपके ख्याल में?
सर आप वजह बताएं, आपके ख्याल में इसलिए नहीं करते कि अमेरिका नाराज़ हो जाएगा?
यस, हम मुनाफिक हैं, अपेरेंट मुनाफिक हैं। हम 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 फ़लस्तीनियों का साथ सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए दे रहे हैं, हमारा कोई जज्बात नहीं उनके साथ, हमारा जज्बात के साथ नहीं मिला हुआ। पब्लिक क्यों नहीं सड़क पर आती, पब्लिक डिमॉन्स्ट्रेट क्यों नहीं करती, बताएं ना। कोई डिमॉन्स्ट्रेशन नजर आई? अच्छा तो उसको छोड़ दें, मीडिया ने क्या किया? सबसे कम डिमॉन्स्ट्रेशन जो हो रही है इस वक्त गज़ा के बारे में पाकिस्तान में हो रही है, क्यों आखिर ऐसी क्या वजह है? इसकी वजह यह है कि ये मुनाफ़क़त हमारे जिसमें सरायत कर गई है, मुनाफ़क़त है ये ये मुनाफ़क़त। आप बताएं, सोचे ना, हम इस्लाम का किला हैं, हम ये हैं वो हैं।
ये है पाकिस्तानियों का दोगलापन, समझे सर? फलस्तीन फलस्तीन करते हैं, ये है दोगलापन।
तो दोगलेपन से तो पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकता, बिल्कुल आगे नहीं बढ़ सकता। अभी आपके सुप्रीम कोर्ट के जजों वाला मामला चल ही रहा है। जजों ने ऐलान कर दिया कि भाई आईएसआई हमसे दखल अंदाजी करती है, हमारे काम में प्रेशर बनाया जाता है, ये किया जाता है, वो किया जाता है। नई खबर ये आई है कि कोई जहरीला केमिकल या पता नहीं खतरनाक केमिकल वाले लेटर भेज दिए गए जजों के पास, वो तो बेचारे बच गए जज, वरना उनका भी कांड हो जाना था। ऐसी खबरें आई हैं, मैं नहीं कहता, ये पाकिस्तान की मीडिया कह रही है भाई, मैं नहीं कह रहा। सबूत के तौर पर मैं स्क्रीनशॉट लगा दिए मैंने, देख लेना, मैं नहीं कहता ये। तो ये तो हालत है आप लोगों की। और आप कहते हैं कि भारत से मुकाबला है, भारत से कोई मुकाबला नहीं है आप लोगों का, न किसी सेक्टर में मुकाबला है, न किसी फील्ड में मुकाबला है, कहीं भी नहीं है। आप लोग बद से बदतर हो चुके हैं। बाकी रही बात ब्रिटेन की मदद करने की या जिसकी भी, ब्रिटेन के साथ तो जहां तक मुझे लग रहा है कि जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट वाली बातचीत है वो बिल्कुल आखिरी दौर में है, तो हो सकता है कि आने वाले कुछ टाइम में इस बात की घोषणा भी हो जाएगी कि भाई ब्रिटेन और भारत के बीच फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो गया है, समझे। बाकी मदद करनी होगी हम बिल्कुल मदद करेंगे, हर जगह मदद करेंगे, क्यों नहीं करेंगे। हम तो मदद करने के लिए जाने जाते हैं भाई। भारत पाकिस्तान की क्या औकात है भाई, दो कौड़ी की औकात भी नहीं है पाकिस्तान की, दो टके की औकात नहीं है पाकिस्तान की। रोटी नहीं पूरा हो रहा आपका, आपकी रोटी नहीं पूरी हो रही सर, क्या बात करते हैं आप। comment करके आप जरूर बताएं आपका क्या कहना है। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।